Hello friend, welcome to my channel. Design बनाने के लिए सबसे पहले हमें कागज़ लेना है। कागज़ को ऐसे फोल्ड करके यहाँ से हमें साढ़े चार इंच की चौड़ाई पे टिक लगा लेना है। अब हमें पाँच इंच की लंबाई पे टिक लगाना है। लंबाई और चौड़ाई पे टिक लगाने के बाद अब हमें ऐसे लाइन अप करना है। ये देखिए, हल्का सा गोल शेप लेते हुए हम ऐसे लाइन अप कर लेंगे। अब हमें इसकी कटिंग करनी है, तो जिस शेप में हमने लाइन अप किया है बिल्कुल उसी शेप में हम इसकी कटिंग कर लेंगे। ऐसे आप इस डिज़ाइन को इजी स्टेप में तैयार कर सकते हैं। तो ये देखिए, हमने हाफ गोल शेप में डिज़ाइन की कटिंग की है। अब स्केल की सहायता से हमें इसमें ऐसे लाइन अप कर लेना है। अब हमें फ्रेंड सारे लाइन के ऊपर ऐसे डोरी को लगाना है और सिलाई चला लेनी है। अगर आपको कपड़े की डोरी बनाने नहीं आता है तो लिंक डिस्क्रिप्शन में दी गई है, आप वहां से देख सकते हैं कि कैसे कपड़े का डोरी बनाया जाता है। तो ये देखिए फ्रेंड, बिल्कुल इसी तरीके से एक के बाद एक सारे लाइन के ऊपर हम ऐसे डोरी को लगाते हुए इस लाइन को कंप्लीट कर लेंगे। तो ये देखिए, हमारी ये लाइन भी कंप्लीट हो चली है। अब हमें दो इंच चौड़ा उरेबी कटा हुआ एक लंबा सा कपड़ा लेना है। इसे दोनों साइड से फोल्ड करके हम इसके ऊपर एक बराबर में सीधी सिलाई चला लेंगे। इस लाइन को कंप्लीट करते हुए अब हमें यहाँ से धागे को कट करना है। अगर आपको उरेबी कपड़े की कटिंग करने नहीं आता है तो लिंक डिस्क्रिप्शन में दी गई है। अब हम इस चौड़ी पट्टी को डोरी वाले डिजाइन के किनारे की साइड में ऐसे लगाएंगे और जिस शेप में हमारे डिजाइन की कटिंग की गई है बिल्कुल उसी शेप में हम इस चौड़ी पट्टी को लगाते हुए सिलाई चला लेंगे। अब हमें यहाँ से धागे को और एक्स्ट्रा चौड़ी पट्टी को कट कर लेना है। अब हमें डिजाइन बनाने के लिए साढ़े छः इंच लंबा एक कपड़ा लेना है। कपड़े की लंबाई साढ़े छः इंच है और चौड़ाई ढाई इंच है। कपड़े को हमें ऐसे फोल्ड करना है। सुई धागा के मदद से हमें किनारे की साइड में ऐसे छोटे-छोटे टाके लगा लेने हैं। ये देखिए, ऐसे छोटे-छोटे टाके लगाने के बाद अब हमें धागे को टाइटली खींचना है, जिससे हमारे कपड़े के एक साइड में ऐसा चूनट बन के तैयार होगा। अब सारे चूनट को हमें अच्छे से धागे को टाइटली खींचते हुए लॉक कर लेना है। इस तरीके से आप चूनट वाला फ्लावर का डिजाइन इजीली तैयार कर सकती हैं। यहाँ से हम धागे को अच्छे से लॉक करते हुए कट कर लेंगे। हमें ऐसी चूनट वाली ढेर सारी डिजाइन बना लेनी है। तो ये देखिए फ्रेंड, हमने डिजाइन में लगाने के लिए टोटल सात ऐसी डिजाइन बनाई है। अब हमें आस्तीन का कपड़ा लेना है। आस्तीन की लंबाई और चौड़ाई दोनों आप अपने हिसाब से ले सकते हैं। अब हम आस्तीन के कपड़े को ओपन करेंगे और यहाँ नीचे की साइड में बीच में ऐसे हमें इस डोरी वाले डिजाइन को लगाना है और किनारे की साइड में सिलाई चला लेनी है। तो ये देखिए, पहले हम यहाँ पर सिलाई चला लेंगे।
इस लाइन को कंप्लीट करते हुए अब हम यहाँ से धागे को कट कर लेंगे। धागे को कट करने के बाद अब हमारा ये चुनट वाला डिजाइन है, इसे हमें यहाँ पे लगाना है। ये देखिए किनारे की साइड में यहाँ पे लगाएंगे और इसके ऊपर सिलाई चला लेंगे। एक के बाद एक सारे डिजाइन को हमें यहाँ पे लगाते जाना है। जिस शेप में हमारा डोरी वाला डिजाइन है बिल्कुल उसी शेप में हमें चुनट वाले डिजाइन को ऐसे लगाना है और इसके ऊपर सिलाई चला लेनी है। इस तरीके से आप इस डिज़ाइन को इजी स्टेप में तैयार कर सकते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, सारे डिज़ाइन को ऐसे लगाते हुए हमने इस लाइन को कंप्लीट कर लिया है। अब हम यहाँ से धागे को कट कर लेंगे। हमारी ये लाइन कंप्लीट हो चली है। इस डिज़ाइन को और भी सुंदर बनाने के लिए अब हम डोरी लेंगे। हमने दो डोरी ली है लंबी सी। किनारे की साइड में हमें इतना डोरी एक्स्ट्रा छोड़ना है और इस डोरी को हमें ऐसे यहाँ पे रखना है। ये देखिए दोनों साइड से अब हम डोरी को ऐसे फोल्ड करेंगे और इसके बीच में सिलाई चला लेंगे। इस तरीके से आप डोरी वाली ऐसी डिजाइन इजीली तैयार कर सकते हैं। इस लाइन को कंप्लीट करते हुए अब हम यहाँ से धागे को कट कर लेंगे और नीचे के साइड में फ्रेंड आपको जितना एक्स्ट्रा डोरी चाहिए उतना आप एक्स्ट्रा डोरी अपने हिसाब से नापते हुए कट कर लेंगे। अब हमें डोरी में फुलैना लगाना है तो उसके लिए हम एक कपड़ा लेंगे। कपड़े के कोने के साइड में हम डोरी को ऐसे लगाएंगे और कपड़े को तिरछी में ऐसे फोल्ड करके हम इसके ऊपर सिलाई चला लेंगे। अब हमें कपड़े को सीधा करके यहाँ से एक्स्ट्रा कपड़े को कट कर देना है। बिल्कुल इसी तरीके से सारे डोरी में हम फुलैना बनाकर तैयार कर लेंगे। सारे डोरी में हमने फुलैना लगाकर तैयार कर ली है। अब हमें डिजाइन में से एक्स्ट्रा कपड़े को कट करना है तो पीछे की साइड का हमारा ये जो कपड़ा है इसे हमें कट कर लेना है। जिस शेप में हमारा डिजाइन है बिल्कुल उसी शेप में ऐसे हम एक्स्ट्रा कपड़े की कटिंग कर लेंगे। ये देखिए इस तरीके से आपको अच्छे से एक्स्ट्रा कपड़े की कटिंग कर लेनी है। अब हमें डेढ़ इंच चौड़ा एक लंबा सा कपड़ा लेना है। कपड़े को हमें यहाँ पर लगाना है और इसके किनारे की साइड में एक बराबर में सीधी सिलाई चला लेनी है। यहाँ से हम धागे को कट कर लेंगे और एक्स्ट्रा कपड़े को भी। अब हमें डिजाइन को सीधा करना है और यहाँ से हमें कपड़े को ऐसे फोल्ड करके इसके ऊपर एक बराबर में सीधी सिलाई चला लेनी है। इस लाइन को कंप्लीट करते हुए अब हम यहाँ से धागे को कट कर लेंगे। हमारी ये लाइन कंप्लीट हो चली है। किनारे की साइड से हमें एक्स्ट्रा कपड़े को भी कट कर लेना है। अब हमें इस डिजाइन में फ्रेंड मोती को लगाना है तो हमने हाफ गोल शेप में ये मोती लिया है, इसे हमें यहाँ पे लगाना है और इस डिजाइन में हमें छोटे-छोटे मोती लगाने हैं।
तो ये देखिए हमने सुई धागा की मदद से सारे डिजाइन में अच्छे से मोती को लगा लिया है। अब हमें पीछे की साइड से सारे डिजाइन में से कागज़ को निकाल देना है। कागज़ को निकालने के बाद हमारे डिजाइन का लुक कुछ इस तरीके का आएगा। Thanks for watching my video.